Ayurveda Home Care में आपका स्वागत है। गर्भवती होने के साथ ही एक औरत का जीवन जहां नई उम्मीदों से भर जाता है, वहीं आने वाले दिनों की चिंता भी सताने लगती है। ये चिंता खुद से ज्यादा गर्भ में पल रहे बच्चे के लिए होती है। गर्भावस्था वो समय है जब एक महिला को सबसे ज्यादा देखभाल और परहेज की जरूरत होती है। अगर आप चाहती हैं कि आपकी Pregnancy खुशहाल और सुरक्षित हो, तो आप हमारे बताए हुए इन उपायों को जरूर अपनाएं। जैसे ही आपको पता चले कि आप गर्भवती हैं, तुरंत अपने डॉक्टर से संपर्क करें। डिलीवरी से पहले अच्छी देखभाल आपके शिशु के स्वास्थ्य के लिए आवश्यक है। अपनी देखभाल जल्दी शुरू करने से आपको शुरुआत में ही स्वस्थ गर्भावस्था के लिए अच्छी सलाह मिल जाएगी। आवश्यक परिणाम की व्यवस्था के लिए पर्याप्त समय होगा। गर्भधारण के बाद महीने में एक बार पूरा चेकअप जरूर करवाएं और अंतिम समय में 15-15 दिन बाद चेकअप करवाना जरूरी होता है। गर्भावस्था में महिला जो कुछ भी खाती है और जिस तरह से रहती है, उसका सीधा असर उसके होने वाले बच्चे पर पड़ता है। ऐसे में एक संतुलित और स्वस्थ आहार खाना महत्वपूर्ण है। गर्भावस्था में हरी पत्तेदार सब्जियां, फल, दूध, दही और दालें खाना बहुत ज़रूरी होता है। कोई भी फल खाने से पहले ये सुनिश्चित कर लें कि फल अच्छी तरह से धुले हुए हों। गर्भावस्था के समय अंडा, चिकन या मछली खाना बहुत फायदेमंद होता है, पर इनका अच्छी तरह से पका होना बेहद ज़रूरी होता है। हमारे देश में बहुत सी महिलाओं को गर्भवती होने से पहले ही आयरन की कमी होती है। गर्भावस्था में पर्याप्त मात्रा में आयरन से भरपूर भोजन खाना चाहिए ताकि आपका आयरन स्तर ऊंचा रहे और अनीमिया से बचाव हो सके। आयरन से भरपूर सब्जियां जैसे चुकंदर, कद्दू और हरी गोभी, हरी पत्तेदार सब्जियां जैसे सरसों का साग, मेथी के पत्ते, मांसाहारी भोजन जैसे मटन, चिकन और फिश खाएं। फोलिक एसिड, जिसे फोलेट भी कहा जाता है, आहार के जरिए लेना महत्वपूर्ण है। फोलेट कुछ सब्जियों जैसे पालक, मटर, भिंडी, सलाद पत्ता, शिमला मिर्च और फ्रांस बीन्स आदि सब्जियों के अलावा कॉर्नफ्लेक्स जैसे ब्रेकफास्ट सीरियल में पाया जाता है। यदि आप चिंतित हैं कि आप उल्टी या मिचली के कारण ज्यादा नहीं खा पा रही हैं, तो आप विटामिन्स और फोलिक एसिड के सप्लीमेंट्स भी ले सकते हैं। गर्भावस्था में नियमित व्यायाम करें। एक अच्छा व्यायाम कार्यक्रम आपको ताकत और सहन शक्ति देता है। इस शक्ति की जरूरत आपको गर्भावस्था के दौरान बढ़ते वजन को संभालने और प्रसव पीड़ा के दौरान होने वाले शारीरिक तनाव को झेलने के दौरान होगी। ये शिशु को जन्म देने के बाद वजन घटाने में भी आपकी सहायता करता है।
व्यायाम कार्यक्रम में पेल्विक मसल्स को कसने में सहायक व्यायाम करें। ये शिशु के जन्म को और आरामदायक बनाने में मदद कर सकती है। गर्भावस्था के शुरुआती और आखिरी दिनों में आप जो थकान महसूस करते हैं, वो दरअसल आपके शरीर के कहने का तरीका है कि आराम करें। दोपहर में एक झपकी आपके और आपके बच्चे दोनों के लिए लाभप्रद है। गर्भावस्था के दौरान आप पूरी तरह शराब पीना बंद कर दें या इसका सेवन सीमित मात्रा में ही करें। प्रतिदिन दो कप से अधिक कॉफी या चाय का सेवन ना करें। गर्भावस्था के दौरान धूम्रपान करना आपके और आपके शिशु के लिए गंभीर स्वास्थ्य जटिलताएं पैदा कर सकता है। अगर आप धूम्रपान करती हैं तो बेहतर है कि अपनी और शिशु की सेहत के लिए इसे बंद कर दें। दोस्तों, अगर आपको हमारे नुस्खे पसंद आ रहे हैं तो देखते रहिए और सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल। धन्यवाद।